enjoynature देखने वाले सभी दोस्तों को नमस्ते, सत श्री अकाल। तो दोस्तों, जैसे ही विंटर आ रहा है तो समर में के बहुत से प्लांट है जो वो अब डॉर्मेंसी में जा रहे हैं। तो आज हम ऐसा ही प्लांट के बारे में आपके साथ शेयर करेंगे। ये adenium का प्लांट है, अब इसका भी जो है डॉर्मेंसी पीरियड है वो स्टार्ट हो चुका है और ये धीरे धीरे अब डॉर्मेंसी में चला जाएगा और इस पर जो फ्लावरिंग है वो भी अब होना बंद हो जाएगी। अब जो हो रही है वो भी बहुत छोटे से फूल हैं और बहुत ही कम फ्लावरिंग है जो इस पर हो रही है और अब ये होना बंद हो जाएगी और ये इसकी बस लास्ट फ्लावरिंग ही है और धीरे धीरे से इसकी जो पत्तियाँ हैं ये भी येलो होकर अब गिरने लगेंगी और इसकी जो सभी पत्तियाँ हैं वो धीरे धीरे से गिर जाएंगी और इसके ऊपर जो ब्रांचेस है सिर्फ वो ही बचेगी। और अब जो डॉर्मेंसी में चला जाएगा तो ये इसका जो होता है रेस्ट पीरियड होता है, तो तब आप इस प्लांट की केयर है जो वो थोड़ी सी करते रहें और आप इसको कोई भी फर्टिलाइज़ वगैरह तो ना करें, क्योंकि इस डॉर्मेंसी पीरियड में इसको कोई भी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इसकी ग्रोथ है जो वो बिल्कुल भी नहीं होती है। तो आप इसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसको की धूप है जो वो तो मिलती रहे, लेकिन जो रात की सर्दी है उससे आप इसको बचा कर रखें। जैसे कि दिसंबर और जनवरी में कई बार बहुत ही ज़्यादा जो फॉग है वो पड़ती है, तो तब आप अपने प्लांट को उससे बचा कर रखें, नहीं तो आपका प्लांट है जे ख़राब हो सकता है। इसका जो कोडेक्स है वो भी गलने लगता है। तो आप इसको ऐसी जगह पर ही रख दें। और इसमें वाटरिंग है जो वो भी आप सर्दियों में बहुत ही कम करें, क्योंकि इसको ज़्यादा वाटरिंग की भी ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन फिर भी आप इसकी मिट्टी है जो उसको चेक करते रहें और अगर बहुत ही ज़्यादा इसकी मिट्टी है जब ड्राई हो जाए तो फिर आप इसमें थोड़ी सी वाटरिंग है वो कर दें ताकि आपका कॉडेक्स है वो ठीक बना रहे। और आप बीच बीच में इसको चेक भी करते रहें, इसका जो कॉडेक्स है वो थोड़ा सा हार्ड ही होना चाहिए। अगर आपको लगे कि आपके प्लांट का जो कॉडेक्स है वो थोड़ा सा ढीला हो गया है तो फिर आपका प्लांट है जो वो गल सकता है।
तो फिर आप उसमें वाटरिंग है जो वो काफ़ी कम करें। और आप इसकी प्रूनिंग भी करें, अब भी कर सकते हैं और फरवरी की स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पिछले साल इसकी प्रूनिंग की थी तो जहाँ से मैंने इसको प्रून किया वहाँ से इसकी और ज़्यादा ब्रांचेस हैं जो वो निकलती हैं। अगर आप इसको कट करते हैं तो ये देखिए इसकी तीन ब्रांचेस है जो वो और निकल कर आती हैं। तो ऐसे आपका प्लांट है जो वो काफ़ी बुशी सा हो जाएगा और देखने में भी ये ज़्यादा खूबसूरत लगता है और इस पर फ्लावरिंग है जो वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो बस आप अपने प्लांट की थोड़ी सी विंटर केयर है जो वो करें और जैसे ही समर स्टार्ट होगा तो आपका प्लांट जो फिर से हरा भरा हो जाएगा और इस पर फ्लावरिंग है जो वो आना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों बस यही था मेरा एक छोटा सा वीडियो। आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।